नमस्कार बच्चों, today we are going to discuss class ninth English worksheet number 57। ये आपकी थर्ड ऑफ जैन 2022 की वर्कशीट रहेगी। In today's very interesting worksheet we are going to discuss the first part of the eighth chapter reach for the top. इसका फर्स्ट पार्ट रहेगा अबाउट संतोष यादव और सेकंड पार्ट में हम बात करेंगे मारिया शारापोवा की। ये जो चैप्टर है हमारा रीच फॉर द टॉप, इसमें बात की जा रही है कुछ ऐसे सक्सेसफुल पर्सनैलिटीज़ की कि जो टॉप पर पहुंचे हैं, लेकिन टॉप पर कैसे पहुंचे वो हम इन चैप्टर्स के थ्रू जानेंगे कि कोई भी पर्सन जब सक्सेस को अचीव करता है, अपने टारगेट को अचीव करता है, टॉप पे चला जाता है, तो उसके बाद हम सभी उसके लिए तालियां बजाते हैं कि वहाँ पे पहुँच गए। लेकिन हम कभी इस चीज़ के बारे में नहीं जानते कि वो वहाँ तक पहुँचे कैसे, उन्होंने कितना स्ट्रगल किया है, कहाँ से वो पहुँचे हैं, कौन-कौन से चैलेंजेस हैं उन, उन्होंने फेस किए हैं। वो सारी चीज़ें हम यहाँ इन चैप्टर के थ्रू डिस्कस करने वाले हैं। यानी कि काफ़ी मोटिवेशनल टाइप की स्टोरीज रहेगी जिनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जहाँ तक संतोष यादव की बात है या सार, मारिया शारापोवा की बात है, तो उन सभी ने स्ट्रगल किया है, उन सभी ने चैलेंजेस को फेस किया है, लेकिन कुछ चीज़ें उन दोनों में कॉमन थी। दे फोर्ट, उन्होंने लड़े, किसके लिए लड़े? अपने साथ लड़े वो, क्योंकि सबसे बड़ा जो इश्यू होता है, प्रॉब्लम होता है कि जब हम कुछ भी करना चाहते हैं तो हमें खुद के साथ स्ट्रगल करना होता है, क्योंकि हम कंफर्ट जोन से निकलना नहीं चाहते। Second, they had will to win, will to success. उनके पास एक विल पावर थी कि हमें जीतना है, मतलब जीतना है, कोई और ऑप्शन नहीं था। एंड उनमें सेल्फ कॉन्फिडेंस भी था कि वो कर सकते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं इस स्टोरी में क्या दिया गया है। समराइज करेंगे हम फर्स्ट पार्ट को संतोष यादव को, उसके बाद इस पर बेस्ड कुछ इजी क्वेश्चन है जिनको हमें सॉल्व करना है। तो चलिए स्टोरी के थ्रू हम जानते हैं संतोष यादव ने ऐसा क्या किया था कि हम उनके बारे में चैप्टर में पढ़ रहे हैं और कैसे किया ये भी हम जानेंगे। Santosh Yadav was born in small village in Haryana. Santosh Yadav है वो हरियाणा के एक छोटे से गांव में उनका जन्म होता है। And in a traditional conservative family of prosperous landlords, कि उनकी जो फैमिली है वो कंजर्वेटिव होती है। कंजर्वेटिव मीन्स, यूँ कह सकते हैं कि लकीर के फ़कीर, who didn't want to change, उनको कंजर्वेटिव्स कहा जाता था, जो अभी भी चेंज नहीं करना चाहते। कुछ ऐसे होते हैं कि वो अपनी पुरानी जो थिंकिंग होती है उसी से चिपके रहते हैं, तो उनको हम कंजर्वेटिव बोलते हैं। तो उनकी फैमिली कुछ ऐसी थी, कंजर्वेटिव थी, प्रॉस्पेरस थी, यानी अच्छा खासा पैसा था। She was the youngest and the only sister of five brothers and never satisfied with the traditional way of life. कि वो यंगेस्ट थी, सबसे छोटी थी फैमिली में, और फाइव ब्रदर्स की अकेली सिस्टर थी। And never satisfied with the traditional way of life है, उससे वो सेटिस्फाई नहीं थी कि जो कुछ चल रहा था। She just wanted to do something different, कि वो कुछ अलग करना चाहती थी या फिर वो ट्रेडिशनल वे से रहना नहीं चाहती थी। She did not wear traditional dresses in her childhood. She didn't wear the traditional dresses जैसे कि पहनाया जाता है, तो उसने वो पहनने से मना कर दिया। And preferred shorts and studied in the village school. Shorts को प्रेफर, प्रेफरेंस दी, हालांकि ऐसी कोई कल्चर नहीं थी, लेकिन उसने प्रेफरेंस दी। And studied in the village school में उसने अपनी स्टडी को कंटिन्यू किया, अगर प्राइमरी क्लासेस की बात की जाए।
Looking back she says now कि अब अगर वो पीछे के बारे में सोचती है कि उस वक्त उसने कैसे स्ट्रगल किया था, वो अब कहती है कि from the very beginning I was quite determined that if I choose a correct and a rational path the others around me had to change not me. कि यहाँ पे उन्होंने याद करते हुए कहा कि जैसे मैंने बिगनिंग से ये सोचा हुआ था कि अगर मैंने सही करेक्ट पाथ को चूज़ किया, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो मैं क्यों चेंज हूँ, जो मेरे आसपास के लोग हैं उनको चेंज होना पड़ेगा। This determination help her to move ahead in her journey to achieve success. और यही जो सेल्फ कॉन्फिडेंस था, यही जो डिटर्मिनेशन था, इसने साथ दिया जिसके कारण वो टॉप पर पहुंचे। She threatened her parents to never marry if she didn't get proper education. उसने अपने पेरेंट्स को सीधे तौर पे बोल दिया कि अगर वो मैरिज नहीं करेगी, अगर उसे प्रॉपर एजुकेशन नहीं दी गई। She also told them that if they objected she would fund her own education by working part time jobs. उसने ये भी कहा कि अगर वो इसके ऊपर ऑब्जेक्शन करते हैं तो अपनी एजुकेशन के लिए खर्चा वो खुद कमा करके पूरा कर लेगी। It means that she was determined that कि उसे क्वालिटी एजुकेशन चाहिए, उसे हाई एजुकेशन चाहिए तो चाहिए। Finally they agreed to fund her education. After passing high school exam she joined Maharani College in Jaipur. कि फाइनली उसके पेरेंट्स से उनको एग्री होना पड़ता है कि चलो ठीक है हम खर्चा देंगे। और after passing her high school, अपने हाई स्कूल एग्जाम को पास करने के बाद उसने एडमिशन लिया महारानी कॉलेज इन जयपुर में। And her room in Kasturba hotel face the Aravalli hills. उसका जो रूम था वो अरावली हिल्स की तरफ फेस था, उसका जहाँ से रूम से वो सीधे तौर पे देख सकती थी अरावली हिल्स को। From there she used to watch the people climbing hills then disappearing. कि वो वहाँ से देख पा रही थी कि लोग पहाड़ियों के ऊपर चढ़ रहे हैं, उसके बाद वहाँ से गायब हो जाते हैं, दिखना बंद हो जाते हैं। यानी कि ये सब कुछ वो डेली का रूटीन था जिसमें वो ऑब्जर्व किया करती थी। Curious to find the reason, one day she went there and found a few mountaineers. कि वो क्यूरियस थी कि क्या कारण है लोग यहाँ क्यों आते हैं, तो एक दिन वो वहीं पहुँच जाती है और वहाँ पे कुछ माउंटेनियर्स को फाइंड आउट किया, ओके, जिनको हम हिंदी में कहेंगे पर्वतारोही, ओके, उन लोगों से वो मिलती है। She asked if she could join them, और वो उनसे पूछते हैं क्या वो भी ज्वाइन कर सकती हैं। They not only agreed but motivated her to take to climbing. और उन्होंने न केवल वो, अ, एग्री किया बल्कि उन्होंने मोटिवेट किया कि ठीक आप आइए और आप कर सकते हो। She started saving money and enrolled herself in a course without her parents permission. वहाँ पे उसने कलेक्शन किया, कुछ सेविंग की, उसके बाद अपने पेरेंट्स के, अ, नॉलेज के बिना ही, उनकी परमिशन के बिना ही उसने एक कोर्स को ज्वाइन कर लिया। And later apologized for it. Instead of going back home she went straight for the training in कि वहाँ पे हालांकि बाद में वो अपोलोजाइज भी फील करती है पेरेंट्स के साथ कि मैंने आपको बताया नहीं, परमिशन नहीं ली। And instead going back home कि अपनी एजुकेशन के बाद या वेकेशन में घर जाने के बजाय उसने स्ट्रेट उसी ट्रेनिंग को ज्वाइन कर लिया।
In just four years her climbing skills matured and she developed remarkable resistance to cold and the altitude. कि फोर इयर्स तक स्ट्रगल किया। एक लंबा पीरियड होता है, जब भी हमें लंबा कुछ सक्सेस के बारे में सोचना होता है तो हमें एक लॉन्ग टर्म के लिए प्लानिंग करनी होती है। कुछ भी जादू मंत्र की तरह हमें ईजिली नहीं मिल पाता। तो यहाँ पर भी इनके साथ भी ऐसा होता है कि कंटिन्यूसली फोर इयर्स तक वो ट्रेनिंग लेती है, अपनी स्किल्स को मेच्योर करती है and she developed remarkable resistance to cold and altitude के अकॉर्डिंग खुद की बॉडी को एडजस्ट करती है। As a result of her hard work, अपने हार्ड वर्क के कारण, since hard work, sincerity and iron will, physical endurance and amazing mental toughness, she conquered the Mount Everest in 1992। और उसके बाद फाइनली अपने हार्डवर्क के कारण या अपनी सिंसियरिटी के कारण, अपनी जो विल टू सक्सेस, जो विल पावर थी उसके कारण, या फिर फिजिकल जो फिटनेस थी उसके कारण, वो 1992 में माउंट एवरेस्ट है उसकी चोटी पर पहुंच जाती है। Her seniors were impressed by her dedication as well as caring and cooperative nature से उसके जो सीनियर्स थे काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड थे। During the 1992 Everest mission, she saved the life of a fellow climber who sharing her oxygen, but despite the special care by her. कि यहाँ पे देखिए कि 1992 में एवरेस्ट जो मिशन था, उन्होंने अपने आ, साथ ही एक फेलो क्लाइंबर थे, उनकी लाइफ को सेव किया। कैसे कि उन्होंने अपनी ऑक्सीजन को उसके साथ शेयर किया, साथ साथ उसकी स्पेशल केयर भी करती है। She could not save another dying climber at the south south point है, वहाँ पे वो एक और क्लाइंबर है, हालांकि उसको उस, uh, किसी तरीके से बचा नहीं पाती है। She scaled Everest for the second time within the twelve month of her first success. और उसके बाद विद इन द ट्वेल्व मंथ वो सेकेंड टाइम भी माउंट एवरेस्ट पर पहुंचती है। Being a member of the Indo Nepalese Nepali जो थी वीमेंस एक्सपेडिशन था, उसमें इंडियन भी थी और नेपाली वीमेन भी थी, उसमें वो सेकेंड टाइम जाती है। She set a record as the only women to have scaled the Mount Everest twice, कि वो उसके पास रिकॉर्ड है कि वो अकेली ऐसी वुमेन हुए जो दो बार माउंट एवरेस्ट पर पहुंची है। The Indian government conferred on her the Padma Shri, one of the nation's top honours in recognition of her achievements. और इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से उनको पद्मश्री भी दिया गया था बाद में। उनकी जो अचीवमेंट थी, it was not just the achievement to reach on the top, it was the achievement to inspire the others, कि बाकी को इन, एक तरीके से इंस्पिरेशन मिली थी कि यू कैन डू, जो कुछ हम सोच सकते हैं वो कुछ हम कर सकते हैं। If we have the will power, if we have that type of a एक तरीके से कि मोटिवेशन अगर खुद के अंदर है, हमें सेल्फ कॉन्फिडेंस है, तो हम ऐसी कोई भी टारगेट है उसको हम अचीव कर सकते हैं।
उसके बाद she share that the feeling of indescribable when she unfurled the Indian tricolour on the Mount Everest, कि उसके बाद वो अपनी फीलिंग को शेयर करती है कि जब उन्होंने अनडिस्क्राइबेबल, अनडिस्क्राइबेबल मतलब जिसको डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता, कब? जब वो माउंट एवरेस्ट पे पहुंचती है और इंडियन ट्राइकलर को अनफोल्ड करती है, उसको लहराती है। It was truly spiritual moment था उनके लिए। I felt proud as an Indian, और उन्हें वो गर्व महसूस हुआ था कि वो इंडियन है। She also collected and brought down 500 kilograms of garbage from the Himalayas being a true environmentalist. और ट्रू एनवायरमेंटलिस्ट होने के नाते उन्होंने 500 किलोग्राम के आसपास गार्बेज है वो भी उन्होंने हिमालय से कलेक्ट किया और नीचे लेकर के आए थे। ओके, तो ये थी उनके इस चैप्टर की, संतोष यादव चैप्टर की समरी कि उन्होंने क्या किया जिसके कारण हम यहाँ पर उनके बारे में पढ़ रहे हैं। अब इसी पर बेस्ड हमारे रहेंगे कुछ क्वेश्चंस जिनको हमें सॉल्व करना है। चलिए देखते हैं क्वेश्चंस को। तो यहाँ पे फर्स्ट हमारा क्वेश्चन जो दिया गया है, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा एमसीक्यू रहेगा। Choose the correct option which shows the qualities of Santosh Yadav. हमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है जो संतोष यादव की क्वालिटीज़ को रिफ्लेक्ट करते हो। फर्स्ट है अपोलोजेटिक, ऐसा कुछ नहीं था। Second one is the brave, she is brave, okay, she was brave and unsatisfied, ऐसा भी नहीं है। रेबल uh, भी हैं, okay, rebel, rebel in the sense कि वो जो भी उन्हें लगता है कि गलत है तो उसके खिलाफ वो आवाज़ उठाते हैं। एरोगेंट ऐसा नहीं है, एंड डिटरमाइंड ऐसा भी है। ओके, तो बी, डी और एफ है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे फोर्थ है वो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। ओके, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद सेकंड देखिए, choose the option that list the quote best expressing the central idea of the passage. इसमें से वो कोट हमें, अ, चूज करना है जो सेंट्रल आइडिया को एक्सप्रेस करे हो इस चैप्टर के। तो इसमें फर्स्ट आपका करेक्ट आंसर रहेगा, in my case I can sincerely say nothing is impossible. Novak जोकोविक है, उनका ये, अ, कोट यहाँ पे दिया गया। ये इस चैप्टर के साथ भी बिल्कुल ठीक से बैठता है कि कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं होता। We need the will power, we need the self confidence, self belief हमारे पास होना चाहिए, हम कुछ भी अचीव कर सकते हैं। तो ये इस चैप्टर के साथ बिल्कुल करेक्ट बैठता है, तो फर्स्ट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Now let's move to the next question. हमें क्वेश्चन नंबर 3, 4, 5 भी दिए गए, इनको भी हमें सॉल्व करना। चलिए इनको देखते हैं। तो यहाँ पे फ-, अ, हमारा थर्ड क्वेश्चन रहेगा, which behaviour shows that Santosh defies the traditional lifestyle. कौन सा बिहेवियर शो करता है कि उन्होंने ट्रेडिशनल लाइफस्टाइल है उसके लिए उसके साथ चलने से मना कर दिया था। Santosh was not content with the traditional way of life, she was not content with the traditional way of life है, उससे वो संतुष्ट नहीं थे।
She wore shorts instead of the traditional attire की बजाय उन्होंने शॉर्ट्स पहने। Went to study Delhi when girls in village got married, कि वो स्टडी के लिए दिल्ली गई जब उसी एज ग्रुप की उसकी, अ, एज ग्रुप की जो गर्ल्स थी उनकी गांव में शादी कर दी जाती थी, तब वो अपनी, अ, स्टडी को फर्दर कंटिन्यू करने के लिए दिल्ली पहुंच जाती है। ओके, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनसे पता चलता है कि she defied the traditional lifestyle. Now let's move to the next one. Next हमारा क्वेश्चन दिया गया, फोर्थ क्वेश्चन है, what happened when she was studying in Jaipur, कि जब वो जयपुर में थी तो क्या हुआ। Santosh went to Jaipur to pursue her high studies, higher studies after completing high school in Delhi. Delhi में हाई स्कूल कंप्लीट करने के बाद वो हायर स्टडीज़ के लिए जयपुर चली जाती है। And there she use to live in the hostel, वहाँ पे वो एक हॉस्टल में रहती है। And she developed the feeling to be mountaineer when she saw the villagers who climbed the Aravalli hills. जब उसने वहाँ पर देखा कि जो गांव वाले वो, अ, अरावली हिल्स है उसके ऊपर चढ़ते थे, उनको देख करके उन्होंने खुद में भी एक माउंटेनियर की फीलिंग है वो डेवलप की थी। ओके, वहीं से उनका सफ़र की शुरुआत होती है। Now let's move to the next one, fifth question. Fifth हमारा क्वेश्चन दिया गया, it was truly, uh, truly a spiritual moment, कि एक ट्रूली स्पिरिचुअल मोमेंट था। कब की बात की जा रही है? जब वो माउंट एवरेस्ट की चोटी के ऊपर, बिल्कुल टॉप के ऊपर पहुंच जाते हैं। And I felt proud as an Indian, और उन्हें प्राउड फील होता है कि वो इंडियन है। Have you also felt like this in your life? क्या आपने भी कभी अपनी लाइफ में ऐसा फील किया है? अगर किया है तो हमें वो इंसिडेंट, वो इवेंट हमें अपने फ्रेंड्स और टीचर्स के साथ शेयर करना है। ओके, तो चलिए इसको भी हम सॉल्व करते हैं। Santosh Yadav, while standing on the top of the world, it was overwhelmed with emotions of patriotism, कि जब वो बिल्कुल टॉप पे पहुंच गए तो एक अलग ही इमोशंस थे, और स्पेशली जो देशभक्ति की भावना थी वो उनमें बहुत ज़्यादा थी जब उन्होंने तिरंगे को वहाँ पे लहराया। She felt proud as an Indian when she unfurled the tricolour on Mount Everest, कि जब उन्होंने माउंट एवरेस्ट पर ट्राई कलर को लहराया तो उन्हें as a Indian proud feel होता है। She was so happy that she experienced a kind of spiritual bliss, कि वो इतनी ज़्यादा खुश थी कि उन्हें ऐसा लगा कि, अ, जो स्पिरिचुअल ब्लिस है वो फील होता है कि उसने सब कुछ प्राप्त कर लिया, जैसे सब कुछ अचीव कर लिया। She found it hard to articulate her feelings, और उसी उस फीलिंग को एक्सप्रेस करना उनके लिए मुश्किल था कि वो कितनी ज़्यादा खुश थी, कितना ज़्यादा वो प्राउड फील कर रही थी। Many a time I also felt like this in the life, कि मुझे भी कई बार ऐसा फील हुआ है। आ, कैसे, जरूरी नहीं कि पर्सनल लाइफ में, लेकिन कई बार ऐसा फील हुआ कि I felt proud as an Indian.
When India launch the mission Chandrayaan, जब mission Chandrayaan way back in 2008-9 में लॉन्च किया गया था फर्स्ट, तब प्राउड फील हुआ था कि हम भी टॉप पर हैं। Second, when Indian cricket team won the world T twenty in 2007, I was having the same feeling, उस वक्त भी मुझे बहुत अच्छा लगा था। तो ये कुछ इंसिडेंट मैंने शेयर किया, आप इसमें कुछ और भी ऐड कर सकते हो। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। आई होप सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.